Dog Squad की मदद से चौबीस घंटे के अंदर जसपुर पुलिस ने शाकिब हत्याकांड का खुलासा कर दिया है। बता दें कि पुलिस ने इस मामले में मृतक शाकिब के चचेरे भाई को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है उसी ने शाकिब की हत्या की थी। वहीं इस पूरे मामले का udham singh Nagar S S P Manjunath T C ने काशीपुर में खुलासा किया। पुलिस ने बताया था कि जसपुर थाना क्षेत्र के बड़ियोवाला गांव में एक व्यक्ति का शव खेत में पड़ा हुआ मिला था, जो कि अर्धनग्न अवस्था में पड़ा हुआ था, जिसके बाद मृतक की शिनाख्त शाकिब के रूप में हुई। वहीं पुलिस ने Dog Squad और फॉरेंसिक टीम की मदद से मामले की छानबीन शुरू की। बता दें कि डॉग केटी ने कासिम उर्फ दानिश के ऊपर झपट्टा मारा और उसके आसपास घूमते हुए भौंकने लगा, जिसके आधार पर कासिम उर्फ दानिश को पकड़ लिया गया। वहीं सी सी टी वी फुटेज का अवलोकन किया गया और आसपास लोगों से पूछताछ भी की गई, जिसमें संज्ञान में आया कि आखिरी बार शाकिब को काशीपुर में दानिश के साथ देखा गया था। पुलिस पूछताछ में दानिश ने बताया कि वो दोनों गांजे का नशा करने खेत में गए थे, तभी वो उसके परिवार वालों को गाली देने लगा। तभी गुस्से में आकर नशे की हालत में दानिश ने शाकिब की हत्या कर दी। एस एस पी मंजुनाथ टी सी के मुताबिक दानिश शाकिब का चचेरा भाई है और दोनों ही नशे के आदी हैं, जिसके चलते दोनों का खेत में नशे की हालत में झगड़ा हुआ। तभी गुस्से में दानिश ने बेल्ट से शाकिब की गला घोंटकर हत्या कर दी और उसके सीने पर ब्लेड से कई निशान भी बना दिए।